नमस्ते मित्रों, आप सभी का YouTube channel G K help with J R B पर हार्दिक अभिनंदन एवं स्वागत है। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे प्री bstc exam दो हज़ार उन्नीस के लिए इम्पोर्टेंट राजस्थान सामान्य ज्ञान के पच्चीस क्वेश्चनों के बारे में। दोस्तों, ये वीडियो स्टार्ट करें इससे पहले आपसे निवेदन रहेगा कि आपने अभी तक YouTube channel G K help with J R B को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब जरूर करें और पास में जो बेल आइकन है उसे भी प्रेस कर दे ताकि टाइम टू टाइम आपको वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे। साथ ही दोस्तों, मैं आपको बता देता हूं कि यह मॉडल पेपर इकसठ है। इससे पहले साठ मॉडल पेपर अपलोड किए जा चुके हैं। अगर ये वाले साठ मॉडल पेपर अभी तक आपने नहीं देखे हैं तो इनका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहां से देख लेना। साथ ही दोस्तों, वीडियो को ध्यान से देखिएगा और वीडियो के अंत में आपसे एक जीके का क्वेश्चन पूछा जाएगा जिसका जवाब भी आपको इस वीडियो के कमेंट बॉक्स में देना होगा। तो स्टार्ट करते हैं। आज का फर्स्ट क्वेश्चन है आपके सामने। क्वेश्चन है, मंडोर का दुर्ग प्रतिहारों की किस शाखा द्वारा राठौड़ों को भेंट दिया गया? ऑप्शन है इंदा, गुर्जरात्रा, कछवाहा, रावल। तो दोस्तों, मंडोर का दुर्ग प्रतिहारों की इंदा शाखा द्वारा राठौड़ों को भेंट किया गया था, यानी कि इसका ए ऑप्शन राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अहुआ के युद्ध में किस अंग्रेज को मारकर क्रांतिकारियों ने उसके सिर को अहुआ के किले पर लटकाया था? तो दोस्तों, इसका राइट हो जाएगा ऑप्शन ए मैकमोसन। मैकमोसन को क्रांतिकारियों ने मारकर इसका जो सिर था ये अहुआ के किले पर लटकाया था। दोस्तों, अठारह सौ सत्तावन की क्रांति से प्री bstc exam में पूर्व के एग्जाम में भी क्वेश्चन पूछा गया है और आगे भी पूछा जाएगा। कोई भी एग्जाम हो राजस्थान में अठारह सौ सत्तावन की क्रांति से क्वेश्चन पूछा जाता है। तो दोस्तों, इससे रिलेटिव कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट बता देता हूँ कि चार रियासतों से ज़्यादा क्वेश्चन पूछे जाते हैं। चार रियासत इंपॉर्टेंट है। जयपुर, पहले जयपुर है दोस्तों। जयपुर का शासक आपको याद रखना है, उस समय जयपुर का शासक था राम सिंह द्वितीय और यहाँ का जो पॉलिटिकल एजेंट था वो था ईडन, मेजर ईडन। दूसरी रियासत है वो है कोटा, यहाँ का भी शासक था राम सिंह द्वितीय और यहाँ का जो पॉलिटिकल एजेंट था वो था बर्टन, मेजर बर्टन। दोस्तों, कोर्ट में बटन लगते हैं तो इससे आप याद रख सकते हैं मेजर बर्टन कहाँ का पॉलिटिकल एजेंट था, कोटा का। तीसरी रियासत है वो है मारवाड़, जिसे जोधपुर भी कहा जाता था। यहाँ का शासक था तख्त सिंह, महाराजा तख्त सिंह और यहाँ का जो पॉलिटिकल एजेंट था वो था मैकमोसन।
मैक मोशन। ये क्वेश्चन बहुत बार एग्जाम में पूछा गया कि मारवाड़ का पॉलिटिकल एजेंट कौन था, तो मैक मोशन। और चौथी रियासत है वो है मेवाड़, और मेवाड़ का शासक कौन था? स्वरूप सिंह। मेवाड़ का शासक स्वरूप सिंह है। और यहाँ का जो पॉलिटिकल एजेंट था वो था सोवर्स, मेजर सोवर्स। तो ये आपको चार फैक्ट बताए, ये अठारह सौ सत्तावन की क्रांति से संबंधित है और ये आपको ध्यान रखने हैं। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। अगला क्वेश्चन आपके सामने है। क्वेश्चन है, किस आंदोलन का मामला प्रश्न के माध्यम से ब्रिटेन के हाउस ऑफ कॉमन्स में उठाया गया? बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, ब्रिटेन के हाउस ऑफ कॉमन्स में किस आंदोलन का मामला उठाया गया? तो दोस्तों इसका डी ऑप्शन राइट हो जाएगा, सीकर किसान आंदोलन का मामला है वो ब्रिटेन के हाउस ऑफ कॉमन में उठाया गया था, यानी कि डी ऑप्शन राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बिजोलिया किसान आंदोलन से विजय सिंह पथिक के अलग होने पर आंदोलन का नेतृत्व किसने संभाला? तो दोस्तों विजय सिंह पथिक जब बिजोलिया किसान आंदोलन से अलग हो जाते हैं तो आंदोलन का नेतृत्व है वो जमनालाल बजाज व हरिभाऊ उपाध्याय ये संभालते हैं, यानी कि इसका ए ऑप्शन राइट हो जाएगा, जमनालाल बजाज व हरिभाऊ उपाध्याय। जमनालाल बजाज दोस्तों गांधी जी के पांचवें पुत्र के नाम से विख्यात थे। हरिभाऊ उपाध्याय दोस्तों ये केंद्र शासित प्रदेश अजमेर मेरवाड़ा के एकमात्र सी एम या पी एम जो भी कहें वो थे, तो आपको ध्यान रखने ये भी। अगला क्वेश्चन है, वृहद राजस्थान संघ के उद्घाटनकर्ता कौन थे? उद्घाटनकर्ता बताना है दोस्तों। ऑप्शन आपके सामने है जवाहरलाल नेहरू, सरदार पटेल, वी एन गाडगिल, हीरालाल शास्त्री। तो दोस्तों वृहद राजस्थान एकीकरण का चौथा चरण था और इसके उद्घाटनकर्ता थे सरदार वल्लभ भाई पटेल, यानी कि इसका बी ऑप्शन राइट हो जाएगा। दोस्तों एकीकरण के पहले जो चार चरण है वो आपको ध्यान रखने हैं। पहला चरण जिसका नाम क्या था? मत्स्य संघ, इसका उद्घाटन करता था वी एन गाडगिल। कौन था? V N Gadgil. दूसरा चरण पूर्व राजस्थान संघ, इसका उद्घाटन करता भी वी एन गाडगिल था। और तीसरा चरण संयुक्त राजस्थान, इसका उद्घाटन करता जवाहरलाल नेहरू था। और चौथा चरण वृहद राजस्थान, इसका उद्घाटन करता था सरदार वल्लभ भाई पटेल। तो दोस्तों ये चार फैक्ट आपको इस वीडियो में बताए हैं, ये आपको याद रखने हैं क्योंकि इन जो एकीकरण के प्रथम चार चरण हैं यहीं से ही क्वेश्चन पूछे जाते हैं। दोस्तों वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा। दोस्तों अगर आप वीडियो को लाइक करते हैं इससे क्या मेरा मनोबल बढ़ता है और मैं और भी अच्छे से अच्छा वीडियो बनाने का प्रयास करता हूं, तो लाइक जरूर कीजिएगा और अपने मित्रों के साथ शेयर भी करना।
अगला क्वेश्चन है, पांचराई से तात्पर्य है। तो दोस्तों पांचराई एक शब्द है, इससे का क्या अर्थ है? तो इसका जो सी ऑप्शन है वो राइट हो जाएगा। पानी की निकासी पर लगने वाला लगान है वो पांचराई कहलाता था, यानी कि सी ऑप्शन राइट हो जाएगा। सभी के सभी क्वेश्चन दोस्तों पूर्व के एग्जाम में पूछे गए हैं, तो आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अरावली पर्वत श्रृंखला की दूसरी सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? अरावली पर्वत श्रृंखला की दूसरी सबसे ऊंची चोटी है शेर, यानी कि सी ऑप्शन इसका राइट हो जाएगा। दोस्तों आपको मैंने पहले भी बताया कि अरावली पर्वत श्रृंखला की सबसे ऊंची चोटी है वो है गुरु शिखर, जो कि सिरोही में स्थित है। इसकी ऊंचाई दोस्तों सत्रह सौ बाईस भी सही मानी जाती है और इसकी चोटी पर गुरु दत्तात्रेय का मंदिर है, वो मंदिर है पाँच मीटर का। अगर वो साथ में मिला दिया जाए तो सत्रह सौ सत्ताईस मीटर हो जाती है। तो आपको ध्यान रखना है, दोनों ऑप्शन एक साथ नहीं हो गए, लेकिन सत्रह सौ बाईस व सत्रह सौ सत्ताईस दोनों सही मानी जाती है गुरु शिखर की। और शेर की कितनी ऊंचाई है? पंद्रह सौ सतानवे मीटर। और इसके बाद तीसरी जो ऊंची चोटी है वो है जरगा, जो कि उदयपुर में स्थित है। इसकी ऊंचाई है चौदह सौ इकतीस मीटर। तो ये तीनों चोटियां यहाँ से ही क्वेश्चन पूछे जाने की संभावना है, तो आपको याद रखना है। पहली चोटी गुरु शिखर जिसकी ऊंचाई है सत्रह सौ बाईस या सत्ताईस मीटर, दूसरी शेर जिसकी ऊंचाई है पंद्रह सौ सतानवे और तीसरी जरगा जिसकी ऊंचाई है चौदह सौ इकतीस मीटर। अगला क्वेश्चन है, हल्दी घाटी एवं खानवा से संबंधित जिलों का क्रमशः सही युग्म कौन सा है? यानी कि हल्दी घाटी और खानवा ये जो स्थान है ये किस जिले में है? तो दोस्तों मैं आपको बता देता हूँ कि हल्दी घाटी का स्थान है राजसमंद में और खानवा जो स्थान है यह भरतपुर में। क्यों पूछा गया है दोस्तों? क्योंकि हल्दी घाटी का युद्ध हुआ था अकबर और महाराणा प्रताप के मध्य। वैसे तो अकबर का सेनापति मानसिंह था, उसका और महाराणा प्रताप के मध्य युद्ध हुआ था। कब हुआ था? पंद्रह सौ छिहत्तर में। तो ये हल्दी घाटी वाला स्थान राजसमंद में हो जाएगा और खानवा वाला स्थान भरतपुर में। खानवा का युद्ध हुआ था दोस्तों पंद्रह सौ सत्ताईस ईस्वी में, राणा सांगा और बाबर के मध्य ये युद्ध हुआ था पंद्रह सौ सत्ताईस में और हल्दी घाटी का पंद्रह सौ छिहत्तर में। तो दोस्तों अक्सर यहाँ से क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं, क्योंकि जो इम्पोर्टेंट फैक्ट है वो मैं क्वेश्चन के साथ साथ आपको बताता रहता हूँ। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सागरमल गोपा का संबंध किस रियासत से है? ऑप्शन है बीकानेर, उदयपुर, जैसलमेर, किशनगढ़। तो दोस्तों सागरमल गोपा का संबंध है वो जैसलमेर रियासत से, यानी कि सी ऑप्शन इसका राइट हो जाएगा। मैंने दोस्तों आपसे पूर्व के वीडियो में भी एक क्वेश्चन पूछा था कि जैसलमेर का गुंडा राज ये पुस्तक किसके द्वारा लिखी गई है? तो दोस्तों जो जैसलमेर का गुंडा राज ये पुस्तक है ये सागरमल गोपा द्वारा ही लिखी गई थी, ये भी ध्यान रखना है, जैसलमेर का गुंडा राज। तो इनका संबंध है वो जैसलमेर से था।
अगला क्वेश्चन है, राजस्थान का सर्वाधिक वन क्षेत्र वाला जिला कौन सा है? सर्वाधिक वन क्षेत्र वाला, तो दोस्तों सर्वाधिक वन क्षेत्र वाला जिला है उदयपुर, यानी कि इसका डी ऑप्शन राइट हो जाएगा। दोस्तों सर्वाधिक वन क्षेत्र वाला जिला उदयपुर है, तो न्यूनतम वन क्षेत्र वाला जिला कौन सा है? तो न्यूनतम वन क्षेत्र वाला जिला हो जाएगा चूरू, ये भी ध्यान रखना है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। अगला क्वेश्चन है, शिल्प शास्त्री मंडन द्वारा रचित ग्रंथ रूप मंडन का संबंध किस विषय से है? तो दोस्तों शिल्प शास्त्री मंडन द्वारा जो रचित ग्रंथ है रूप मंडन, इसका संबंध है मूर्तिकला से, यानी कि बी ऑप्शन इसका राइट हो जाएगा, मूर्तिकला। कुंभलगढ़ दुर्ग का शिल्पी कौन है? ये मंडन ही है। अगला क्वेश्चन है, राष्ट्रीय मरु उद्यान जैसलमेर की स्थापना कब हुई? तो दोस्तों राष्ट्रीय मरु उद्यान जैसलमेर में स्थित है, इसकी स्थापना हुई थी उन्नीस सौ इक्यासी ईस्वी में, यानी कि इसका डी ऑप्शन राइट हो जाएगा। इसका क्षेत्रफल याद रखना दोस्तों, राष्ट्रीय मरु उद्यान का क्षेत्रफल है इकतीस सौ बासठ वर्ग किलोमीटर। बहुत ही इंपॉर्टेंट है और एग्जाम में पूछा जाता है, क्योंकि क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ा उद्यान राजस्थान का यही है। और जो राजस्थान का राज्य पक्षी है वो है गोडावन, और गोडावन की शरण स्थली भी राष्ट्रीय मरु उद्यान ही है। और यहाँ पर दोस्तों अठारह करोड़ वर्ष पूर्व के अठारह करोड़ वर्ष पूर्व के पच्चीस काष्ठीय जीवाश्म मिले हैं। तो इससे आप ध्यान रख सकते हैं कि जो जीवाश्म पार्क है, काष्ठीय जीवाश्म पार्क, वो भी जैसलमेर में ही स्थित है। तो इसका डी ऑप्शन राइट हो जाएगा। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। अगला क्वेश्चन है, बंदूक द्वारा निशाना साधने का अभ्यास क्या कहलाता है? तो दोस्तों बंदूक द्वारा निशाना साधने का अभ्यास चांदमारी कहलाता है, यानी कि सी ऑप्शन इसका राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पाली जिले में किस नदी का उद्गम होता है? पाली जिले में दोस्तों यहाँ पर ध्यान देना, पाली जिले में सुकड़ी नदी का भी उद्गम होता है और जवाई नदी का भी उद्गम होता है। तो इसके ए व सी ये दोनों ऑप्शन राइट हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पर मैंने टाइप में दोनों दे दिए, तो आपको याद रखना है कि ए व सी इस क्वेश्चन का राइट हो जाएगा, क्योंकि सुकड़ी व जवाई इन दोनों नदियों का उद्गम है वो पाली जिले से होता है। और साबरमती नदी इसका उद्गम उदयपुर और लूणी नदी का आपको मालूम है नागपाड़ अजमेर से होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राजस्थान राज्य की आत्मा किस नृत्य को कहा जाता है? राजस्थान राज्य की आत्मा, तो दोस्तों राजस्थान राज्य की आत्मा कहा जाता है घूमर नृत्य को, यानी कि इसका ए ऑप्शन राइट हो जाएगा, घूमर नृत्य।
अगला क्वेश्चन है, त्रिपुरा सुंदरी का मेला किस जिले में भरता है? तो दोस्तों त्रिपुरा सुंदरी का मेला है वो है बांसवाड़ा जिले में भरता है, यानी कि इसका डी ऑप्शन राइट हो जाएगा। दोस्तों वीडियो को लाइक जरूर करना और अपने मित्रों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अजय राज के वंशज विग्रहराज चतुर्थ द्वारा रचित प्रसिद्ध नाटक का नाम है। तो दोस्तों विग्रहराज चतुर्थ जिन्हें बिसलदेव भी कहा जाता था, इनके द्वारा रचित नाटक का नाम है हरिकेली, यानी कि इसका डी ऑप्शन राइट हो जाएगा। हरिकेली नाटक विग्रहराज चतुर्थ द्वारा रचित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नवलखा सागर किस जिले में स्थित है? उदयपुर में, बूंदी में, जोधपुर में, जयपुर में। तो दोस्तों नवलखा सागर ये बूंदी जिले में स्थित है, यानी कि बी ऑप्शन इसका राइट हो जाएगा। दोस्तों यहाँ पर मैं बहुत ही इंपॉर्टेंट फैक्ट बताता हूँ कि जो नवलखा सागर, नवलखा दरवाजा, बहुत बार आपने ये क्वेश्चन सुना होगा। ऐसे क्वेश्चन क्यों पूछे जाते हैं? क्योंकि दोस्तों ये ऐसी वस्तुएं हैं जिन पर उस समय जब ये बनवाई गई थी उस समय इन पर नौ लाख रुपए का खर्चा आया था। जिस वस्तु पर नौ लाख रुपए का खर्चा आता है उसे नवलखा कहा जाता है, ये ध्यान रखना। अब दोस्तों मैं बता देता हूँ कि नवलखा सागर तो बूंदी जिले में हो गया, एक बावड़ी भी है, ये याद रखना, नवलखा बावड़ी। नवलखा बावड़ी कहाँ स्थित है? डूंगरपुर जिले में। बहुत ही इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में बहुत बार पूछी गई है कि नवलखा बावड़ी कहाँ पर स्थित है, तो नवलखा बावड़ी बूंदी जिले में स्थित है। और नवलखा बुर्ज भी है दोस्तों, बुर्ज जो कि भारी परकोटे पर बने होते थे दुश्मनों से रक्षा करने के लिए, वहां पर सैनिक तैनात रहते थे। तो नवलखा बुर्ज है ये चित्तौड़गढ़ दुर्ग में स्थित है। किस दुर्ग में स्थित है? चित्तौड़गढ़ दुर्ग में। और नवलखा दरवाजा भी है, ये भी क्वेश्चन बहुत बार पूछा गया है दोस्तों। नवलखा दरवाजा यानी कि जिस पर नौ लाख रुपए का खर्चा हुआ है, तो ये है रणथंभौर दुर्ग। रणथंभौर दुर्ग में नवलखा दरवाजा है, ये भी आपको ध्यान रखना है। और एक नवलखा महल भी है जो कि उदयपुर जिले में है। और एक है नवलखा दुर्ग जो कि झालरापाटन यानी कि झालावाड़ में है। और एक आभूषण भी होता है नवलखा आभूषण। नवलखा आभूषण का अर्थ यह होता है दोस्तों, ऐसा आभूषण जिस पर नौ लाख रुपए का खर्चा आता है उसे नवलखा आभूषण कहते हैं। लेकिन ये नवलखा आभूषण विशेषकर गले में पहनने के लिए बनाया जाता है। तो आपको नवलखा से संबंधित जितने भी क्वेश्चन पूछे जाते हैं वो मैंने बता दिए, तो ध्यान रख सकते हैं। नवलखा बुर्ज चित्तौड़गढ़, नवलखा दरवाजा रणथंभौर, नवलखा आभूषण गले में पहना जाता है, नवलखा महल उदयपुर में है, और नवलखा बावड़ी डूंगरपुर, और नवलखा सागर है ये बूंदी में हो गया। तो इसका जो बी ऑप्शन है वो राइट हो जाएगा।
उन्नीसवां क्वेश्चन है, राज्य में प्रवेश करने वाले पश्चिमी विक्षोभों का उत्पत्ति क्षेत्र है। तो दोस्तों राज्य में प्रवेश करने वाले पश्चिमी विक्षोभों का उत्पत्ति क्षेत्र भूमध्य सागर है, यानी कि इसका बी ऑप्शन राइट हो जाएगा। दोस्तों ये पश्चिमी विक्षोभ है, इन्हीं के कारण राजस्थान में क्या होती है? मावठ होती है। तो क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि मावठ है ये किसके कारण होती है? तो पश्चिमी विक्षोभों के कारण। इनका उत्पत्ति स्थल कौन सा है? भूमध्य सागर। तो आपको ध्यान रखना ही है। अगला क्वेश्चन है, राजपुताना के किस राज्य के शासक ने अजमेर में लॉर्ड मेयो द्वारा आयोजित दरबार में भाग नहीं लिया था? तो दोस्तों अजमेर में लॉर्ड मेयो द्वारा आयोजित दरबार में भाग नहीं लिया था महाराजा तख्त सिंह ने। किसने भाग नहीं लिया था? महाराजा तख्त सिंह ने। तो ये दोस्तों कहाँ के महाराजा थे? जोधपुर के थे, यानी कि इसका ए ऑप्शन राइट हो जाएगा कि जोधपुर के महाराजा तख्त सिंह ने अजमेर में लॉर्ड मेयो द्वारा आयोजित दरबार में भाग नहीं लिया था। अगला क्वेश्चन है, उस्ताद कहलाने वाले चित्रकारों द्वारा भित्ति चित्र किस नगर में बनाए गए? तो दोस्तों उस्ताद कहलाने वाले चित्रकारों द्वारा भित्ति चित्र बीकानेर में बनाए गए, यानी कि इसका बी ऑप्शन राइट हो जाएगा। बाईसवां क्वेश्चन है, सुहागिन औरतें अपनी पति के स्वास्थ्य, दीर्घ आयु एवं मंगल कामना हेतु कौन सा व्रत करती है? तो दोस्तों सुहागिन औरतें अपने पति के स्वास्थ्य, दीर्घायु एवं मंगल कामना हेतु करवा चौथ का व्रत रखती है, यानी कि इसका डी ऑप्शन राइट हो जाएगा, करवा चौथ का व्रत। अगला क्वेश्चन है, राजस्थान की पहली रेल बस सेवा कहां प्रारंभ की गई? ध्यान देना दोस्तों, ये राजस्थान की प्रथम रेल बस सेवा है, तो इसका जो बी ऑप्शन है वो राइट हो जाएगा, मेड़ता रोड से मेड़ता सिटी, ये रेल बस सेवा है दोस्तों। अगर बात करें राजस्थान की प्रथम रेल गाड़ी की, यानी कि रेल कब चली थी, तो दोस्तों वो चली थी आगरा फोर्ट टू बांदीकुई के मध्य। आगरा फोर्ट टू बांदीकुई के मध्य प्रथम रेलगाड़ी चली थी, लेकिन रेल बस ये चली थी Merta road to Merta city. Next question है, हाथी महोत्सव का आयोजन किस जिले में होता है? हाथी महोत्सव का आयोजन, तो दोस्तों हाथी महोत्सव का आयोजन होता है जयपुर जिले में, यानी कि इसका सी ऑप्शन राइट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, करौली को अन्य किस नाम से जाना जाता था? तो दोस्तों करौली को अन्य नाम कल्याणपुरी से जाना जाता था, यानी कि इसका बी ऑप्शन राइट हो जाएगा। तो दोस्तों ये थे इंपॉर्टेंट पच्चीस क्वेश्चन। इन पच्चीस क्वेश्चनों के साथ साथ इनके नज़दीकी जो भी फैक्ट थे उनके बारे में भी अपने हमने चर्चा की। तो ये वीडियो आपको कैसा लगा ये कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। अगर अच्छा लगा है तो लाइक करें, और अपने मित्रों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि उन्हें भी फ़ायदा मिल सके। अब बात करते हैं दोस्तों पूर्व के वीडियो में जो आपसे क्वेश्चन पूछा गया था उसके बारे में। क्वेश्चन क्या पूछा था कि जयपुर शहर को गुलाबी रंग किस राजा के द्वारा दिया गया। ऑप्शन थे प्रताप सिंह, राम सिंह द्वितीय, सवाई जयसिंह, ईश्वर सिंह। तो दोस्तों जयपुर शहर को गुलाबी रंग है वो राम सिंह द्वितीय के द्वारा दिया गया था, यानी कि इसका बी ऑप्शन राइट था। बहुत से स्टूडेंट्स ने इस क्वेश्चन का जवाब राइट दिया और मैं आपको भी कहता हूं दोस्तों, अगर आपको क्वेश्चन का जवाब मालूम है तो कमेंट बॉक्स में उस क्वेश्चन का जवाब जरूर लिखें, क्योंकि जो चीज़ आप लिख देते हो वो आपको सदा भर के लिए याद हो जाती है। तो दोस्तों याद करने का सबसे अच्छा साधन यही होता है कि उसे लिख कर प्रैक्टिस की जाए। कहीं पर भी लिखो, लिखना जरूरी होता है। अब बात करते हैं दोस्तों क्वेश्चन ऑफ the day के बारे में। आज का क्वेश्चन है कि जैसलमेर के नरेश कुलदेवी के रूप में निम्न में से किस देवी की पूजा करते हैं। ऑप्शन आपके सामने है स्वांग्या देवी, करनी माता, अन्नपूर्णा देवी, नागनेची माता। तो दोस्तों इस क्वेश्चन का जवाब आपको देना है इस वीडियो के कमेंट बॉक्स में। आपको ये वीडियो कैसा लगा ये भी वीडियो के कमेंट बॉक्स में बताएं और वीडियो को लाइक ज़रूर करें और अपने मित्रों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। धन्यवाद दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।